श्री शिवाय नमस्तू भियंभग जनू मैं हूँ सिवभग प्रीती और लेकी आई हूँ आज का नया वीडियो इससे पहले की वीडियो में आगे बढ़ें कमेंट में लिख भीजिए हर हर महादेर और वगवान गणी जी महाराज राखी काय पर बेट कर बांदी जाती है अरे बोलो तो एक चोगी पर पाटे पर आसन पर बिठा कर रक्षा सूत्र बांदा जाता है राखी बांदने के बाद बेहन भाई के माथे पर अरे बोलो तो तिलक करते हैं आप लोग भी तिलक करते हैं तिलक क्यों किया जाता है तो करते हैं ये तिलक हमारे यहां सुबकारे का प्रतीख है पर तिलक प्रतीख है पर जो चावल हम तिलक में लगाते हैं ये क्यों लग सिर में चावल चिपकाना, तिलक लगाने के बाद चावल लगाना, कहां चलू हुआ ये चावल है क्या, आखिर ये चावल तिलक के बाद में ब्रामन या आप किसी को भोजन करा रहे हो, जमाई को तिलक कर रहे हो, बेटी को तिलक कर रहे हो, तो कंकू लगाने के बाद चावल क्यों लगाया जाए उस चावल का क्या प्रमान उस अच्छत का क्या प्रमान क्यों लगाते हैं उस भग्जन राखी का तेवार ग्यारा तारिक को भद्रा नचत होने के कारण साम को साड़े साथ बजे से बांधा जाएगा या मनाया जाएगा और बारा तारिक को सुबह साड़े साथ बजे तक राखी बांध लेनी है यानि की सुबह साड़े साथ बजे के बाद पुन्निमा समाप्त हो जाएगी नमस्शिवाय ओम नमस्शिवाय क्यों लगाते हैं? लगाते हैं पुरी जिंदगी हो गई, तो बता दो क्यों लगाते हैं? वो चावल का क्या प्रमाज? कि कंकु का तिलग तो लगाया, वो हमारे यहां सुभकारे का प्रतीक है, समर्धी का प्रतीक है, पर जो अच्छत हम माथे पर किसी के लगाते हैं कंकु लगाने के बाद में चंदन लगाने के बाद में जो चावल लगाया जाता है वो चावल का क्रम क्या है तो शास्त करता है सुन्दर विश्णु पुरान में भगवान वेद्वियास जी ने वर्णन करा जिसके मस्तक प्रतिलक लगाया जाता है वो शुबकारे का प्रतिक होता ह और अक्षत इसलिए लगाया जाता है कि इस अक्षत के मात्यम से आपकी जिंदगी में ये शुबकारे निरंतर चलता रहे इसलिए अक्षत उसके मात्यम पर लगाया जाता है शुबकारे के लिए निरंतर चलने के लिए इसको करते है अक्षता अक्षता का मतलब क्या है निरं चंतर बढ़ते रहो दूलदुलें की जब जैमाला होती है आप कि नहीं होता पता न date महरा Is वह टो पीछे माल्प होती कि तो पीले चावल दिए-च्ववं अण पिर उसको स्वतिवाचन के नुसाथ उसमें छोड़ा जाता है शुब मंगला अरे बोलो तो सावधान शुब मंगला सावधान उसके उपर छोड़ से कि सावधान और यह चावल तुम्हारे मस्तख पर जो पड़ा हुआ है तुम्हारे मस्तख पर जो डाला जा रहा है तुम्हारी जिन्दगी इसी प्रसनता में निरंग पर बढ़ती चली जाए वो अक्षता का मतलब है केवल एक देव है महादेव जिनको खंडित चावल कभी नहीं चड़ता शिवजी को आप बहुत सारा चावल नहीं चड़ा सकते एक दाना चड़ाओ पर खंडित मत चड़ाओ अक्षत शंकर को कोई चीज खंडित नहीं चड़ती बेल पत्र भी चड़ाओ बले एक चड़ाओ और पूर्ण चड़ाईए भगवान बोले ना तो को पुष्प चड़ाईए पूर्ण तामे चड़ाई हम कई जगा मंदिरों में जाते हैं तो भगवान के उपर फूल आते हैं कई वार देवता के ऊपर रग देते यस तरह से भाया शास्त करता है जिसके ठाकपुर जी पर जिसके मंदिर में जिसके देवी देवता पर अगर पुष्प को उल्टा रग दिया जाए तो जितने शुपकार हमारे घर में होना वाले रहते हैं वो सारे कलते चले ज जाता है यहां तक सास्त्र केता है अगर भगवान को पुष्प चना रहे हो तो अगर सीधार उल्टा नहीं मालूम तो नीचे की जो डाठ है उसको तोड़ दीजिए पत्ती की पंखडी की पंखडी भगवान को समर्पित कर दीजिए वो श्वजी को स्विकार होगा वो पानी में कई माता हूं कि आदर्ती हैं प्रांवन' को भी देखा क्या क्या करते हैं कमें डल दल गया और उस फूल को निकाल कर आपने महा देओ को समर्पित करा देवी देवता को समर्पित करा ठापुर जी को समर्पित करा तो जो पानी में पढ़ा हुआ फूल निकालकर अगर हमने देवता को चड़ाया तो वो निर्माल लेके तुल्य हो गया काई के तुल्य है निर्माल निर्माल जानते हो भगवान पे चड़ा हुआ फूल मतलब उसका कोई परिवासा नहीं है तुम कित्ती चड़ा ले वो निर्माल लेके तुल्य है अगर पानी में पड़ा हुआ पुष्प निकाल कर पानी के लोटे में से, पानी के कलश में से, पानी की पाल्टी में से उठा कर चड़ाया है, तो वो निर्माली हो गया, मतलब चड़ा चड़ाया, फूल हो गया, उसको भगवान शिकार नहीं करते हैं, यादर की, उसी तरह जिसे तांबे की प्लेट में रखा हुआ चंदन रहा है और वो अपने लगा दिया तो वो चमड़े के बराबर हो जाता है इसलिए तांबे की प्लेट का चंदन किसी को नहीं चड़ाया जाता किसी देवता को नहीं लगाया जाता पूर्णता का समर्पड़ा पूर्णता पराज के जमने में लोग पूर्णता देते घाएं एक बाद बताओ भगवान के मंदर में नरियल फोड़ा राम जी के मंदर में अनमान जी के मंदर में नरियल फोड़ा और वो नरियल फूटने पर अच्छा निकल गया तो भगवान ने सिकार करा की निकला अरे बोलो जमके अच्छे से बोलो करा अच्छा ठीक है आप बोल रहों करा शुमापुराण कर यह नहीं करा अगर नरील खोड़ने पर राम मंदिर रहनमान मंदिर में देवी मंदिर में नरील को खोड़ा और फूटने के पार अगर वो नरील अच्छा निकल गया उसमें से तोड़ा सा तुकड़ा तो तुमने भगवान को चड़ाया पाकी ऐस सब घर ले जांगे चपको से निकाल निकाल के शौब और मानलो वो नर्यल भूटने पर बेकान निकल गया तो तुम उसको घर ले जाओगे? natuurlijk नहीं क्या करोगे जवानवान जी की परिक्रमा कर रहे होगे तो नर्यल को भगवान शिव की कता कर रही है कि भगवान शंकर को कूनता का भाव चाहिए बेल पत्र दो कून दीजिए पुष्प दो कून दीजिए जो कुछ अक्षत भी दे रहे हो तो कूनता में भगवान को अ तरिकमा किती होती है आदी, पूरी नहीं होती है, वो भी क्यों होती है आदी, संकर जी न गरवढ़ी कर दी थी न, बड़ा जो बेटा था, वो मा को प्रियत था, और छोटा बेटा, अरे बोलो तो, बाप को प्रियत था, अब संकर भगवान बड़े आनंद में, उन्होंने क् अब शंकर जी को गणेजी से बड़ा लगा हो गया तो बड़ा लगा एक बर बहुत और भगवन बोलेना जी ने कहा जाओ जो प्रथवी की पहले परिक्रमा करकर आएगा उसका प्रथम गिंती में गिना जाएगा कार्थी के तो गए मोर पर गणेजी बेटे चुए पर और मा भगवान प्रथम तो पेले पूजा जाएगा जैसे भगवान शंकर ने बोला पारवती सिंगहसं के से खड़ी होगा पार्वती सिंगासन पे से जैसी खड़ी हुई थोड़ी दिर मैं कार्थी के बाबा आ गए और कार्थी के ने आकर कहा वा मा वा मा गजब करा तुने छोटे भाई को प्रथम गिंती में गिनवा दिया और मैं बड़ा बेटा ही लिया मैं तो परिक्रमा करने गया था मा परिक्रमा गणेश ने करी वो तुमारी करी पर पिता के वचन को अगर निभाया तो मैंने निभाया है कि जो प्रथवी की पहले परिक्रमा करकर आएगा वो प्रथम गिंती में गिना जाएगा मैंने प्रथवी की परिक्रमा करी है माना आप माता हो माना आप पिता हो पर गिंती तो वही कराई गए मा आज मेरा अपमान हुआ है कार्टी के जी ने कहा जगदंबा खड़ी होकर बोली भोले ना मैं आपसे बचन लेती हूँ आप भोले हो आप धयालू हो आप करुणा सागर हो जो आपकी परिक्रमा लगाएगा आप उसको हर कुछ दे दोगे इसलिए आज आपसे बचन लेती हूँ कि आपकी परिक्रमा जिंदगी में कभी पूरी ना लगे जो लगाए उसे हत्या का बाबा बोले नाट जी की परिक्रमा पूर नहीं हो जाती है क्योंकि बहुत सरल देव है साथ बाबा बोले नाट बहुत सरल बहुत सरल कितना सरल देव, आपके हैं कोई ऐसा देव था बता, राम जी के उपर दिम में दो वज़े जाके पानी चड़ा के बता, भगवान विश्णू के देवी जी के मंदर में जाके चड़ा के बता, केवले बोले नाज जी आराम से बेखा है, जब तू घर में फिरी हो जाए तब लोटा लेके आजाना, जब तू भीरी है, और सावन महीने में तो कभी आपकाशी, महंकाल, अजेनी, आधिक, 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 ओमकारिश्वर, मलिक, अरजुन, आधि-आधि जगह जाके दे, कोई तो महीं पर कावड का लोटा तक भगवान पर फेक दे, भारवती जी बो तो महीं बोले, मैं भी चुप बेखा, तो भी चुप बेखी, आपने कहीं नहीं बहुता, बस चुप चाप बेखे रो, आख बनकर, उम्मीद करते हूं, वीडियो आपको अच्छे लगी होगा, वीडियो अच्छे लगी तो प्लीज लाइक, केमेंट, सेर, एंड सास्क्रा मैं चैनल मिलते हैं नए वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद